नमस्कार दोस्तों, BSA tricky classes में आपका स्वागत है। और आज हम लोग देखेंगे आरआरबी साइंस का प्रैक्टिस सेट और इसमें टोटल 20 क्वेश्चन रहेंगे। आपको अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में लिख के बताना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर शुरू हुआ, इन्होंने खोज की थी। देखिए अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर हम लोग नोबेल पुरस्कार दिया जाता है और ये पूछ रहा है क्वेश्चन, इन्होंने किसकी खोज की थी? हवाई जहाज़ की, टेलीफोन की, सेफ्टी लैम्प की या डायनामाइट की? तो ऑप्शन डी सही है, इन्होंने डायनामाइट की खोज की थी। वीडियो की स्पीड को आप अपने अनुसार घटा या बढ़ा सकते हैं, सेटिंग में अपने हिसाब से देख लीजिएगा। ल्यूमेन एकांक है, एकांक मीन्स होता है, एकक मीन्स यूनिट। तो यहाँ पे पूछ रहा है ल्यूमेन किसका यूनिट है? ज्योति फ्लक्स का, ज्योति तीव्रता का, प्रदीप्त घनत्व का या चमक का? तो ऑप्शन ए सही है, ल्यूमेन जो है ज्योति फ्लक्स का मात्रक है या यूनिट है। आगे चलते हैं हम लोग। एक बार बराबर होता है, ये RRB Ahmedabad ASM assistant station master परीक्षा में आया हुआ है। एक बार बराबर होता है टेन की पावर माइनस फाइव पास्कल, टेन की पावर सेवन पास्कल, टेन की पावर फाइव पास्कल या टेन की पावर फोर पास्कल। तो ऑप्शन सी सही है, एक बार टेन की पावर फाइव पास्कल के बराबर होता है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुचुंबकीय है? देखिए पदार्थ दो तरीके के होते हैं, अनुचुंबकीय प्रतिचुंबकीय, आपने पढ़ा होगा। तो यहाँ पे पूछ रहा है कौन सा पदार्थ अनुचुंबकीय है, निकेल, कोबाल्ट, क्रोमियम या तांबा। तो ऑप्शन डी सही है, को तांबा जो है वो अनुचुंबकीय पदार्थ होता है, विद्युत का अनुचुंबकीय। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग। देखिए सारे के सारे क्वेश्चन आए हुए हैं और क्वेश्चन रिपीट होने के चांसेस काफ़ी रहते हैं। कौन सा पदार्थ विद्युत का चालक है, यानी किसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो हो सकती है? आपको बताना है रबड़, शुद्ध जल, लवण जल या बेंजीन में। लवण जल से मतलब है यहाँ पे NaCl मिला हुआ है इसके अंदर, और तो आप जानते हैं शुद्ध जल में तो इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं होती, लवण जल यानी Na positive Cl negative वाले जल में इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है। तो ऑप्शन सी सही होगा। आगे चलते हैं। मानव शरीर, यहाँ पे मानव शरीर शुष्क यानी ड्राई की बात हो रही है, मतलब जो गीला नहीं है उसकी, कि विद्युत प्रतिरोध का परिमाण क्या है, मतलब एक मानव शरीर कितना विद्युत का प्रतिरोध कर सकता है। टेन की पावर टू ओम, टेन की पावर फोर ओम, टेन की पावर सिक्स ओम या टेन की पावर एट ओम। देखिए आई ए एस में आया हुआ क्वेश्चन, आई ए एस प्री सन 2005 में। तो ये है टेन की पावर सिक्स ओम तक का प्रतिरोध कर सकती है मानव बॉडी जो कि शुष्क है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। विद्युत का सुचालक है, ठीक है, कौन सा है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होगी यानी विद्युत का सुचालक है? शुष्क जल, कागज, मिट्टी का तेल या ग्रेफाइट। तो ऑप्शन डी सही है, ग्रेफाइट जो है विद्युत का सुचालक होता है, यानी ग्रेफाइट के अंदर इलेक्ट्रिसिटी फ्लो होती है। ध्वनि की गति सबसे तेज होती है, आपको बताना है ध्वनि की गति सबसे तेज किस पे होती है, एसएससी का क्वेश्चन है। कांच में, जल में, वायु में या ग्लिसरीन में? तो आपको बता दें ऑप्शन सी सही है, कांच में ध्वनि की गति सबसे तेज होगी इन चारों में। ठीक है, ध्वनि के वेग पर प्रभाव नहीं पड़ता, ये आरआरबी गोरखपुर एएसएम परीक्षा में आया हुआ है, ठीक है। ध्वनि के वेग पर प्रभाव नहीं पड़ता मतलब ये है कि इस चारों में से ऐसा कौन सा फैक्टर है जिसे घटाने या बढ़ाने पर ध्वनि के वेग पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ताप का, माध्यम का, दाब का या आर्द्रता का। तो बता दें ऑप्शन सी सही है, दाब का प्रभाव नहीं पड़ता है वेग पर, ध्वनि के वेग पर, यानी प्रेशर को कितना भी बढ़ाएं या घटाएं ध्वनि की वेलोसिटी चेंज नहीं होगी। आगे चलते हैं, प्रकाश के, सूर्य के प्रकाश के आदर्श भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जाता है। देखिए यहाँ पे आदर्श भाग को ध्यान रखिएगा, आदर्श भाग की बात हो रही है। आदर्श भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जाता है किसके द्वारा? वृक्षों द्वारा, कवक द्वारा या जीवाणु यानी बैक्टीरिया द्वारा या फंगी द्वारा। तो ऑप्शन सी सही है, जीवाणु यानी बैक्टीरिया द्वारा आदर्श भाग से प्रकाश संश्लेषण किया जाता है। आगे चलते हैं हम लोग। निम्नलिखित में कौन सा ताप पर ठोस है? ताप पर यानी रूम टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर होता है 25 से 30 डिग्री के बीच को हम लोग रूम टेम्परेचर कहते हैं। तो कौन सा रूम टेम्परेचर यानी सामान्य ताप पर ठोस अवस्था में रहता है? ये सारे जो हैं क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, फ्लोरीन, ये हेलोजन्स हैं। और आपको बता दें आयोडीन ऐसा है जो नॉर्मल टेम्परेचर पर ठोस अवस्था में रहता है। अम्लगम में रहता है। देखिए अम्लगम में एक धातु है जो कॉमन रहती है, आपको बताना है अम्लगम में वो धातु कौन सी है। M G, H G, N A, C U. तो एच जी यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। एच जी जो है वो कॉमन धातु है जो अम्लगम में रहती है। एक और बात आपको बताना चाहूँगा मैं यहाँ पे कि एफ ई यानी लोहा, लोहा एक ऐसी धातु है जो कभी अम्लगम नहीं बताती, तो इसका भी ध्यान रखिएगा आप लोग। आगे चलते हैं। सोडियम को किस में रखकर संचित किया जाता है? मतलब सोडियम को किस में रखा जाता है? तो सोडियम को रखा जाता है मिट्टी के तेल में, ऑप्शन ए सही है यहाँ पर। और सोडियम को जल में नहीं रखते क्योंकि जल में रखने पर ये जलने लगता है, ठीक है। तो ऑप्शन ए सही है, सोडियम को मिट्टी के तेल में रखा जाता है। आगे चलते हैं। कोहरे में निम्नलिखित में कौन सा कोलाइडी तंत्र होता है? देखिए कई सारे कोलाइडी तंत्र आपने पढ़े होंगे, कोलाइडी सिस्टम। तो यहाँ पे पूछ रहा है कोहरे में कौन सा कोलाइडी सिस्टम होता है, ये I S में आया हुआ है 93 में। गैस में द्रव, द्रव में गैस और गैस में ठोस या द्रव में द्रव। तो कोहरे में होता है गैस में द्रव, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नीला थोथा क्या है? नीला थोथा कॉपर सल्फेट है, कैल्शियम सल्फेट है, आयरन सल्फेट है या सोडियम सल्फेट है? तो एम पी पी सी एस का क्वेश्चन है, और नीला थोथा है कॉपर सल्फेट, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। आगे चलते हैं हम लोग। एरोसॉल का उदाहरण है, एरोसॉल क्या है? ये भी कोलाइडी सिस्टम से क्वेश्चन है। एरोसॉल क्या है? तो देखिए दूध जो है, दूध तो पायस होता है, नदी का जल भी एरोसॉल नहीं है, धुआं, धुआं एरोसॉल है, ऑप्शन सी सही है। धुएं को एरोसॉल का एक उदाहरण माना जाता है।
लिटमस प्राप्त किया जाता है। देखिए लिटमस एक पेपर होता है, साइंस के स्टूडेंट जानते होंगे, जिसका एसिड या बेस के टेस्ट में प्रयोग होता है। तो ये किससे प्राप्त किया जाता है? एक जीवाणु से, एक कवक से, एक शैवाल से, एक लाइकेन से। तो लिटमस पेपर एक लाइकेन से प्राप्त होता है। ऑप्शन डी बिल्कुल सही होगा यहाँ पर। अशुद्ध कपूर को शुद्ध किया जाता है। देखिए अशुद्ध कपूर की बात हो रही है यहाँ पर। देखिए कपूर एक ऐसी धातु है, मतलब सॉरी धातु नहीं है, लेकिन ये जब कपूर जो होता है ठोस अवस्था में होता है और इसे जब गर्म करते हैं तो ये सीधे बाष्प की अवस्था में आ जाता है। कपूर कभी लिक्विड फॉर्म में नहीं पाया जाता। और ये जो पूरी प्रोसेस होती है, इसे प्रोसेस को कहा जाता है ऊर्ध्वपातन। तो यहाँ पर बात हो रही है अशुद्ध कपूर को शुद्ध किया जाता है किस विधि के द्वारा? ऊर्ध्वपातन, प्रवाजी क्रिस्टलन, प्रवाजी आसवन या भाषाई आसवन। तो ऑप्शन ए सही है, ऊर्ध्वपातन द्वारा अशुद्ध कपूर को शुद्ध किया जाता है। पायस एक कोलाइड होता है। देखिए अभी इसकी बात हो रही थी, दूध एक पायस का उदाहरण है और कोलाइडी सिस्टम पूछ रहा है किस तरीके का होता है, द्रव में गैस, द्रव में द्रव, गैस में द्रव या ठोस में गैस। तो ऑप्शन बी सही है, द्रव में द्रव का उदाहरण है पायस और दूध एक पायस है। सभी अम्लों में कौन सा समान तत्व है? एक तत्व है इसमें से जो सारे अम्लों में एसिड में पाया जाता है और वो कॉमन तत्व कौन सा है? देखिए ये आरआरबी चंडीगढ़ का क्वेश्चन है, सारे रिपीटेड क्वेश्चन लिए गए। हाइड्रोजन, क्लोरीन, ऑक्सीजन, गंधक। तो आपको बता दें हाइड्रोजन ऑप्शन ए सही है, सारे ही एसिड में पाया जाता है। तो दोस्तों ये था हमारे इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन। आपका स्कोर कैसा रहता है आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए, और आप इस वीडियो में क्या सुधार चाहते हैं हमें बताइए। हमारे व्हाट्सअप और telegram group से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you for watching.